पीएम मोदी ने ट्वीट कर दी ईद-ul-Adha की हार्दिक शुभकामनाएं, यह दिन सामूहिक सद्भाव की भावना है। देश में कोरोना के बीते 24 घंटे में बयासी हजार पंद्रह नए मामले आए सामने, वहीं तीन हजार नौ सौ अट्ठानवे मरीजों की हुई मौत। यूपी में योगी सरकार में मंत्री आनंद स्वरूप के बिगड़े बोल, कहा मुनव्वर राणा जैसे लोग एनकाउंटर में मारे जाएं। वहीं यूपी में रथ यात्रा से सपा करेगी चुनावी अभियान का शंखनाद, रथ लेकर अखिलेश जाएंगे लखनऊ से उन्नाव। जासूसी मामले में अखिलेश यादव का हमला, कहा सरकार को नहीं पता है ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा। नमस्कार, स्वागत है आपका Prime tv में और मैं हूं आपके साथ प्रिया तिवारी। शुरुआत करते हैं खबरों की। उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले योगी सरकार के मंत्रिमंडल में बदलाव हो सकता है। योगी मंत्रिमंडल का जल्द ही विस्तार किया जा सकता है। माना जा रहा है कि यूपी कैबिनेट का विस्तार भी उसी मॉडल पर किया जा सकता है जैसे केंद्र में मोदी कैबिनेट का हुआ है, जिसमें जातीय क्षेत्रीय समीकरण के साथ युवाओं को अधिक मौका दिया जा सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में कुछ युवा चेहरों को एंट्री मिलने की संभावना है, तो इसी के साथ विधानसभा चुनावों के मद्देनजर जातीय समीकरण भी साधे जाएंगे। वहीं माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार में काम ठीक से न करने वाले मंत्रियों की कुर्सी जा सकती है, तो वहीं कुछ मंत्रियों को उनके अच्छे कामकाज का इनाम भी मिल सकता है। तो जल्द ही योगी मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है और इसमें जो मुद्दा होगा वो युवा चेहरों की एंट्री को लेकर भी हो सकता है। आपको बता दें कि योगी मंत्रिमंडल का जल्द विस्तार किया जा रहा है और माना जा रहा है कि यूपी कैबिनेट का विस्तार भी उसी मॉडल के आधार पर किया जा सकता है जैसे केंद्र में मोदी कैबिनेट का हुआ था। साथ ही साथ इसमें जातीय क्षेत्रीय समीकरण के साथ युवाओं को अधिक मौका दिया जा सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में कुछ युवा चेहरों को एंट्री मिलने की संभावना है, तो इसी के साथ विधानसभा चुनावों के मद्देनजर जातीय समीकरण भी साधे जाएंगे। माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार में काम ठीक से ना करने वाले मंत्रियों की कुर्सी जा सकती है, तो वहीं कुछ मंत्रियों को उनके अच्छे कामकाज का इनाम भी मिल सकता है।
वहीं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि वे हफ्ते में एक दिन कर्मचारियों का समाधान करें, चाहे वो वेतन विसंगति का मसला हो या फिर पदोन्नति में देरी की टीस हो या फिर दैनिक कामकाज से जुड़ी कोई और परेशानी। योगी ने सबका समाधान बिना देरी करने के निर्देश दिए हैं। हर सप्ताह एक दिन केवल कार्य कार्यालय के कर्मचारियों के नाम होगा। हर कार्यालय में उच्च अधिकारी सप्ताह में एक दिन एक घंटा कर्मचारियों की समस्याओं, शिकायतों का संज्ञान ले। उन्होंने इसके लिए तय दिन कार्यालय अवधि के आखिरी एक घंटे को आरक्षित करने को सुविधाजनक बताया है। तो सीएम योगी ने सख्त निर्देश दिया है। आपको बता दें कि वे हफ्ते में एक दिन कर्मचारियों का समाधान करें, चाहे वो वेतन विसंगति का मसला हो, पदोन्नति में देरी की टीस हो या फिर दैनिक कामकाज से जुड़ी कोई भी और परेशानी। योगी ने सबका समाधान बिना देरी करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही साथ हर हफ्ता एक दिन केवल कार्यालय के कर्मचारियों के नाम होगा और हर कार्यालय में उच्च अधिकारी सप्ताह में एक दिन एक घंटा कर्मचारियों की समस्याओं, शिकायतों का संज्ञान ले। उन्होंने इसके लिए तय दिन कार्यालय अवधि के आखिरी एक घंटे को आरक्षित करने को सुविधाजनक बताया है। इजरायल के स्पाईवेयर पेगासस के जरिए कथित जासूसी करने के मामले में सपा अध्यक्ष और पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। अखिलेश ने सवाल किया है कि पत्रकारों और राजनेताओं के फोन रिकॉर्ड करके सरकार क्या जानना चाहती है। अखिलेश ने आगे कहा कि अगर बीजेपी ने ऐसा किया है तो उन्हें सजा मिलनी चाहिए। अगर बीजेपी ये कहते हैं कि इनकार कर रही है कि वे इसके बारे में नहीं जानते हैं तो यह राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा है। बता दें कि अखिलेश ने ट्वीट कर ये सभी ये भी कहा है कि फोन की जासूसी करवाकर लोगों की व्यक्तिगत बातों को सुनना निजता के आधार का घोर उल्लंघन है। तो अखिलेश यादव ने एक बार फिर से केंद्र सरकार पर हमला साधा है। आपको बता दें कि अखिलेश ने सवाल किया है कि पत्रकारों और राजनेताओं के फोन रिकॉर्ड करके सरकार आखिर जानना क्या चाहती है। अखिलेश ने आगे कहा है कि अगर बीजेपी ने ऐसा किया है तो उन्हें सजा मिलनी चाहिए। अगर बीजेपी यह कहते हुए इनकार कर रही है कि वे इसके बारे में नहीं जानते तो यह राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा है। आपको बता दें कि अखिलेश ने ट्वीट कर यह भी कहा था कि फोन की जासूसी करवाकर लोगों की व्यक्तिगत बातों को सुनना निजता का अधिकार है और इसका पूरी तरह से घोर उल्लंघन हो रहा है।
वहीं आज ईद उल अजहा का त्योहार मनाया जा रहा है। कोरोना वायरस महामारी के चलते सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मस्जिदों में एक बार में 50 लोग ही नमाज अदा करेंगे। गले मिलकर मुबारकबाद के बजाय एक दूसरे को मुबारकबाद की अपील की जा रही है। कोरोना से पहले ऐशबाग, ईदगाह, टीले वाली मस्जिद, आसिफी इमामबाड़ा सहित तमाम मस्जिदों में लाखों लोग नमाज में शामिल होते थे, लेकिन इस बार सिर्फ 50 लोग ही नमाज पढ़ेंगे। मरकजी चांद कमेटी फरंगी महल के अध्यक्ष और ईदगाह के इमाम मौलाना खालिद रशीद फरंगी ने देशवासियों को त्यौहार की मुबारकबाद पेश करते हुए अवाम की तारीफ की है। तो आज ईद उल अजहा का त्यौहार मनाया जा रहा है। वहीं कोरोना वायरस महामारी के चलते सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मस्जिदों में एक बार में 50 लोग ही नमाज अदा करते थे। गले मिलकर मुबारकबाद के बजाय एक दूसरे को मुबारकबाद की अब अपील की जा रही है। कोरोना से पहले ऐशबाग, ईदगाह, टीले वाली मस्जिद, आसिफी इमामबाड़ा सहित तमाम मस्जिदों में लाखों लोग नमाज में शामिल होते थे, लेकिन इस बार सिर्फ 50 लोग ही नमाज अदा करेंगे। मरकजी चांद की कमेटी फरंगी महल के अध्यक्ष और ईदगाह के इमाम मौलाना खालिद रशीद फरंगी ने देशवासियों को त्यौहार की मुबारकबाद पेश करते हुए आवाम की तारीफ की है। वहीं कानपुर में चकेरी थाना क्षेत्र अंतर्गत जाजमऊ चुंगी के पास कुछ कार सवार दबंगों की दबंगई का एक मामला सामने आया है। यहाँ एक शख्स को बोनट पर लटकाकर दबंग कई किलोमीटर तेज रफ्तार में कार चलाते दिखे और इस घटना का वीडियो एक अन्य शख्स ने अपने घर की छत से बना लिया। इसके बाद ये वीडियो वायरल हो गया, जिस पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है और वीडियो में व्यक्ति और कार की पहचान करने में पुलिस लगातार जुटी हुई है। मामले में कानपुर पुलिस ने कार की पहचान करने के लिए अपील भी जारी कर रखी है। तो कानपुर से आपको ये खबर बता रहे हैं। तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि किस तरह का ये वीडियो है जो सबको हैरान कर रहा है, किस तरह से कार की तेज रफ्तार है और इस पर एक युवक बोनट पर बैठा हुआ है। आपको बता दें ये पूरा मामला कानपुर के चकोरी थाना क्षेत्र का है, जहां पर कार सवार दबंगों की दबंगई का ये मामला देखने को मिल रहा है। आपको एक बार फिर से बता दें कि यहां एक शख्स को बोनट पर लटका कर दबंग कई किलोमीटर तेज रफ्तार में कार चलाते दिखे और इस घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस घटना का वीडियो एक अन्य शख्स ने अपने घर की छत से बनाया है और इसके बाद इसे वायरल किया गया है, जिस पर पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज कर ली और साथ ही साथ वीडियो में व्यक्ति और कार की पहचान करने में पुलिस लगातार जुटी हुई है। साथ ही लोगों से अपील की जा रही है कि कार की पहचान जल्द करें।
वहीं बुलंदशहर में भाजपा के युवा के प्रदेश अध्यक्ष प्रांशु दत्त का स्वागत किया गया। वहीं स्वागत के दौरान कोरोना गाइडलाइन की जमकर धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का भी कोई ध्यान नहीं रखा गया। वहीं इस दौरान युवा प्रदेश अध्यक्ष ने पार्टी के युवा कार्यकर्ताओं को संबोधित किया और कहा, ज्यादा से ज्यादा युवा पार्टी से जुड़े। तो तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन किया जा रहा है। आपको बता दें कि बुलंदशहर में भाजपा के युवा प्रदेश अध्यक्ष प्रांशु दत्त का स्वागत किया गया, लेकिन लोग ये भूल गए कि कोरोना महामारी अभी गई नहीं है। आपको बता दें कि स्वागत के दौरान कोरोना गाइडलाइन की जमकर धज्जियाँ उड़ाई गई है। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का भी कोई ध्यान नहीं रखा गया। इस दौरान युवा प्रदेश अध्यक्ष ने पार्टी के युवा कार्यकर्ताओं को संबोधित भी किया और ये भी कहा कि ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टी से जुड़े। वहीं हमीरपुर के सुमेरपुर थाना क्षेत्र में ट्रेन की चपेट में आने से अधेड़ उम्र के युवक की दर्दनाक मौत हो गई। सुमेरपुर रेलवे स्टेशन के आउटर के पास शव मिला। वहीं शव देखकर स्थानीय लोगों ने इस बात की सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस लगातार मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। तो हमीरपुर से खबर बता रहे हैं, जहाँ पर ट्रेन की चपेट में आने से एक युवक की मौत हो गई है। सुमेरपुर रेलवे स्टेशन के आउटर के पास युवक का शव पड़ा मिला और शव को देखकर स्थानीय लोगों ने इस पूरे घटना की जानकारी पुलिस और स्टेशन मास्टर को दी, जिसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस लगातार मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। वहीं सीरो सर्वे की चौथी रिपोर्ट में यह पाया गया है कि देश की करीब 40 करोड़ आबादी अब भी कोरोना वायरस संक्रमण का खतरा है। छह साल से अधिक उम्र की आबादी के दो तिहाई हिस्से में सार्स सीओवी टू एंटीबॉडी पाया गया है। जून और जुलाई में 21 राज्यों के 70 जिलों में किए गए सर्वे में 28,975 से अधिक लोगों के अलावा 7,252 स्वास्थ्य कर्मियों को भी शामिल किया गया है। सर्वे में कुल सड़सठ दशमलव छह फीसदी लोगों में एंटीबॉडी पाई गई है। आईसीएमआर ने बताया है कि 6 से 9 साल की उम्र के बच्चों में एंटीबॉडी सत्तावन दशमलव दो फीसदी, वहीं 10 से 17 उम्र में इकसठ दशमलव छह फीसदी, अट्ठारह से चौवालीस साल के लोगों में छियासठ दशमलव सात फीसदी, वहीं 45 से 60 उम्र में सतहत्तर दशमलव छह फीसदी और 60 साल से अधिक उम्र के लोगों में छिहत्तर दशमलव सात फीसदी एंटीबॉडी पाई गई है। दिसंबर जनवरी 2021 में किए गए तीसरे दौर के सीरो सर्वे में एंटीबॉडी चौबीस दशमलव एक फीसदी पाई गई है।
वहीं देश के कई हिस्सों में लगातार बारिश हो रही है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार अगले 24 घंटे में उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कई जिलों में तेज बारिश होने की संभावना है। इस दौरान पूर्वी राजस्थान में भी तेज बारिश हो सकती है। पूर्वोत्तर में भी तेज बारिश होने का अनुमान है। उत्तराखंड से लेकर जम्मू कश्मीर के इलाकों में जमकर बारिश हो सकती है। भारी बारिश को देखते हुए मौसम विभाग ने दिल्ली के येलो अलर्ट जारी किया है और मौसम विभाग की तरफ से जारी पूर्वानुमान के अनुसार आज और आने वाले कुछ दिनों में देश के कई हिस्सों में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। मौसम विभाग ने मुंबई कोंकण क्षेत्र के लिए भी रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कई जिलों में भारी बारिश के साथ रेड अलर्ट जारी किया है। यूपी के कई जिलों में मूसलाधार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में भी भारी बारिश का अनुमान जताया है। वहीं रामपुर के कोतवाली बिलासपुर के बखड़ा नदी में पुलिस के सामने एक युवक नदी में कूद गया। वहीं मौके पर मौजूद पुलिस युवक को बचाने के बजाय तमाशा देखती रही। आपको बता दें कि पुलिस की मौजूदगी में युवक डूबता रहा और उसकी मौके पर ही मौत हो गई और पुलिस कुछ नहीं कर पाई। वहीं परिजनों का आरोप है कि पुलिस ने युवक की मदद नहीं की। इसको लेकर परिजनों ने पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की मांग भी की है। युवक की मौत से परिजनों में काफी कोहराम मचा हुआ है। तो रामपुर से ये खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ पर बिलासपुर के बाखड़ा नदी में पुलिस के सामने एक युवक नदी में कूद गया और मौके पर मौजूद पुलिस युवक को बचाने के बजाय तमाशा देखती रह गई। आपको बता दें कि पुलिस की मौजूदगी में युवक डूबता रहा और उसकी मौके पर ही मौत हो गई और पुलिस कुछ नहीं कर पाई। इसी को लेकर परिजनों का यह आरोप है कि पुलिस ने युवक की कोई मदद नहीं की और इसी को लेकर परिजनों ने पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की मांग भी की है। युवक की मौत से परिजनों में काफी कोहराम मचा हुआ है। फिलहाल की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Prime tv.